फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं Electric Charge की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जो कि Electric Charge शो करता है किसी भी मटेरियल के साथ, और हम लोग बात करने वाले हैं कुछ मेजर टेक्निक्स के बारे में जिससे कि हम किसी भी बॉडी को चार्ज कर सकते हैं, यानी कि उसके ऊपर Electric Charge ला सकते हैं, राइट। तो उन टेक्निक्स के बारे में हम लोग बात करेंगे और साथ-साथ हम लोग बात करेंगे एक फैराडे सीरीज या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज के बारे में, जिसमें कि फैराडे के एक्सपेरिमेंट्स के अनुसार काफ़ी सारी चीज़ों को एक ऑर्डर में लगाया गया है कि जिस, जिसमें सबसे ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज है वो सबसे ऊपर है, उसके बाद जिसमें सबसे ज़्यादा नेगेटिव चार्ज है वो सबसे नीचे है, जिसे हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज या फिर फैराडे सीरीज के नाम से जानते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज की जो सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक है वो है किसी भी मटेरियल का होना, क्योंकि अगर हम लोग चाहते हैं कि हमारे पास चार्ज हो तो उसको कैरी करने के लिए आपके पास मटेरियल का होना जरूरी है, वरना बिना मटेरियल के चार्ज को आप कैरी नहीं कर सकते, क्रिएट नहीं कर सकते, राइट। यानी कि मतलब यही हो गया कि अगर कोई चार्ज है जिसको आप लोग डिस्चार्ज के लिए या फिर किसी भी काम के लिए यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि लोग पहले रॉड से पेपर को उठाते थे या फर को उठाते थे, ऊपर की तरफ मैजिक दिखाते थे, उसके लिए चार्ज का होना जरूरी है और चार्ज जो है वो किसी भी मटेरियल के ऊपर ही कैरी हो पाएगा, राइट। तो मटेरियल का होना जरूरी है। यहाँ पे दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक क्लिंग। यहाँ पे क्लिंग से मेरा मतलब ये है कि जैसे आपको याद होगा कि उस रॉड और पेपर वाले एक्सपेरिमेंट में हम लोगों ने क्या किया कि रॉड को रब किया, फिर उसके ऊपर हम लोगों ने चार्ज लेके आए हम लोग, जिसकी वजह से वो जो पेपर है वो उस पर आकर के चिपक गया। तो इसका ये मतलब नहीं है कि रॉड पे ही चार्ज है, हो सकता है चार्ज जो है वो पेपर के ऊपर भी है, राइट। तभी जब दो चीज़ों के बीच में, जब दो मटेरियल्स के बीच में चार्ज होगा तभी वो जाकर एक दूसरे से चिपकेंगे, राइट। वरना ऐसा नहीं हो सकता कि मेरे पास एक मटेरियल पे चार्ज है और दूसरे पे नहीं है और वो उससे जाकर के चिपक जाए। यहाँ पे एग्जैक्टली हुआ ये है कि इंडक्शन हो गया, मतलब पेपर के ऊपर भी चार्ज था लेकिन बराबर वैल्यू के अंदर था, इसलिए वो न्यूट्रल हो गया था। लेकिन हुआ ये कि मान लीजिए कि मैं उसके पास रॉड लेके गया, रॉड पे पॉजिटिव चार्ज है, तो रॉड के पॉजिटिव चार्ज ने पेपर के नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया, इसी वजह से वो दोनों जाकर के चिपक गए और इलेक्ट्रोस्टैटिक क्लिंग पैदा हो गया उनके बीच में। यानी कि दोनों ही मटेरियल्स के ऊपर चार्ज होना जरूरी है, तभी क्लिंग पैदा हुआ, तभी वो एक दूसरे से चिपकेंगे। तो ये बहुत ही बेसिक कैरेक्टरिस्टिक है, इसका आपको ध्यान रखना है। तीसरी बात यहाँ पे अगर हम लोग कहें कि आप किसी भी मटेरियल के अंदर चार्ज कैसे ला सकते हैं या कौन सी ऐसी वो टेक्निक्स है जिनसे कि चार्ज को लाया जा सकता है किसी भी मटेरियल के ऊपर, तो उन टेक्निक्स की अगर हम लोग बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निक यहाँ पर रबिंग है। यानी कि मैं किसी एक मटेरियल को किसी भी चीज़ से रब करता हूँ और उसके ऊपर चार्ज क्रिएट करता हूँ तो इससे उसके ऊपर चार्ज क्रिएट हो जाएगा, राइट। ये एक रबिंग ऐसी टेक्निक है कि जहां पर आप एक मटेरियल से दूसरे मटेरियल पे चार्ज क्रिएट कर रहे हो, कुछ इलेक्ट्रॉन्स दे के या फिर कुछ इलेक्ट्रॉन्स लेके, डिपेंड करता है कि कौन सा चार्ज क्रिएट हो रहा है। जैसे कि हम लोगों ने देखा था कि एक्सपेरिमेंट्स के अंदर जो ग्लास रॉड है उसके ऊपर सिल्क रगड़ने के ऊपर क्या होता है कि जो ग्लास के कुछ इलेक्ट्रॉन जो हैं वो सिल्क पे चले जाते हैं, जिसकी वजह से सिल्क के ऊपर तो नेगेटिव चार्ज क्रिएट होता है और ग्लास के ऊपर जो है पॉजिटिव चार्ज क्रिएट होता है। वहीं अगर आप कोई प्लास्टिक का रॉड ले लें और उसे घिसें तो होगा क्या कि जिस भी चीज़ से आप उसको घिस रहे हैं, जिस भी मटेरियल से, उसके जो इलेक्ट्रॉन है वो प्लास्टिक रॉड पे चले जाएंगे। इसका मतलब प्लास्टिक रॉड पे नेगेटिव चार्ज पैदा हो जाएगा और उस मटेरियल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज पैदा हो जाएगा, राइट। तो अब सवाल ये भी उठता है कि रबिंग में अगर मैं कर रहा हूं तो क्या ऐसा हो सकता है कि एक ग्लास रॉड पे ज़्यादा चार्ज पैदा हो और सिल्क पे कम हो? ये देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। क्यों? क्योंकि दोनों ही चीज़ों में अगर आप एक मटेरियल से दूसरे मटेरियल को रब कर रहे हैं और उसमें से कुछ इलेक्ट्रॉन्स निकल के आप सिल्क में चले गए तो होगा ये कि बराबर चार्ज, अगर मान लीजिए कि 500 इलेक्ट्रॉन निकले हैं इस ग्लास रॉड से तो यहाँ पे जो है 500 इलेक्ट्रॉन का जो वो है पॉजिटिव चार्ज पैदा हो जाएगा, राइट। और यहाँ पर जो सिल्क में 500 इलेक्ट्रॉन गए हैं तो यहाँ पे 500 इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव चार्ज पैदा हो जाएगा, तो बराबर चार्ज पैदा होगा, राइट। तो ये वो पहली इंपॉर्टेंट टेक्निक है रबिंग, ठीक है। इसी तरीके से जो दूसरी आपकी इंपॉर्टेंट टेक्निक है वो है फ्रिक्शन। फ्रिक्शन में कभी कभी क्या होता है कि दो मटेरियल्स आपस में रगड़ खाते हैं, इसके अंदर भी सेम चीज ही होती है। जब फ्रिक्शन होता है तब भी इलेक्ट्रॉन जो है वो एक मटेरियल से दूसरे मटेरियल पे जाते हैं और बराबर मात्रा में ही चार्ज क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ नया नहीं है, ये दोनों ही फ्रिक्शन और रबिंग कहीं ना कहीं एक दूसरे से मिलता जुलता ही है, ठीक है। तो ये दोनों में ही क्या होता है, कॉन्टैक्ट की वजह से चार्ज क्रिएट होता है। और तीसरी जो इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निक है वो है इंडक्शन। इंडक्शन एक ऐसी टेक्निक है जिससे एक चार्ज बॉडी एक न्यूट्रल बॉडी के अंदर चार्ज क्रिएट करती है, जैसे कि मैंने अभी पहले आपको बताया था। देखिए, इसको समझने के लिए एक बहुत अच्छा एग्जांपल हमारी बुक के अंदर भी दे रखा है, जहां पर आपको कुछ ये दो स्फेयर्स नजर आ रहे होंगे ए और बी, जिसके अंदर कोई भी चार्ज नहीं है। अब मैं करूंगा क्या कि जब ये दोनों आपस में टच्ड है तो इनके पास क्या है कि मैं एक पॉजिटिव चार्ज वाला जो एक रॉड है वो लेकर के जाऊंगा। तो ये पॉजिटिव चार्ज वाला रॉड क्या करेगा, ये पहला जो आपका स्फेयर है ए, इसका जो नेगेटिव चार्ज है इसको अट्रैक्ट कर लेगा और इस बी वाले के नेगेटिव चार्ज को भी अट्रैक्ट कर लेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन चूंकि ये पॉजिटिव है तो इन स्फेयर्स का जो पॉजिटिव चार्ज होगा वो इससे रिपेल होगा, यानी कि ये कुछ इस डायरेक्शन में चला जाएगा, बी की डायरेक्शन में चला जाएगा, राइट। तो मतलब दोनों स्फेयर्स आपस में टच हैं, ये दोनों ही एक दूसरे का चार्ज शेयर कर रहे हैं, तो दोनों का जितना भी नेगेटिव चार्ज होगा वो इस तरफ आ जाएगा पॉजिटिव से अट्रैक्ट होकर, और जो भी पॉजिटिव चार्ज होगा वो रिपेल होकर के इस तरफ चला जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्या किया हुआ है कि इन दोनों ही स्फेयर्स को थोड़ा सा एक दूसरे से दूर ले जाया गया है, लेकिन एक चीज हो चुकी है कि जितना भी पॉजिटिव चार्ज है वो बी स्फेयर्स में जा चुका है और जितना भी नेगेटिव चार्ज है वो ए स्फेयर में आ चुका है, ठीक है। इसके बाद इस रॉड को अगर आप लोग हटा लेंगे तो होगा क्या कि चूंकि हमें पता है कि जो आपका ए जो है वो नेगेटिव हो चुका है और बी जो है वो पॉजिटिव हो चुका है, तो दोनों के बीच में अट्रैक्शन होगा, जो कि आप देख सकते हैं। फिर क्या करेंगे, इनको थोड़ा सा और दूर रखेंगे तो जो ए है अब वो पूरी तरीके से नेगेटिव हो चुका है और जो बी है वो पूरी तरीके से पॉजिटिव हो चुका है। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा कि दो ऐसे स्फेयर्स थे जो कि एक बिल्कुल न्यूट्रल थे और एक दूसरे से टच थे, बिल्कुल इनके अंदर कोई भी चार्ज का कोई भी एक्साइटेशन नहीं था। एक तीसरा हम लोग ऑब्जेक्ट लेकर के आए जो कि चार्ज था, एक्साइटेड था, उसने क्या किया कि सेपरेट कर दिया, इंडक्ट कर दिया, मतलब अलग अलग कर दिया। जो भी पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज ए और बी के अंदर थे उनको अलग अलग करके इनको बेसिकली चार्ज बना दिया। तो ये एक ऐसी टेक्निक है इंडक्शन जिसको हम लोग कहते हैं, जो न्यूट्रल बॉडीज को चार्ज करने के काम आती है बिना किसी कॉन्टैक्ट के। अगर आप गौर से देख पा रहे हो तो इस रॉड ने बिल्कुल भी कॉन्टैक्ट नहीं किया इस चीज से, ठीक है। तो इसका मतलब एक नॉन कॉन्टैक्ट चार्जिंग टेक्निक है जो कि कई जगहों पे यूज की जाती है। तो ये कुछ मेजर टेक्निक्स हैं जिनकी मदद से हम लोग किसी भी बॉडी को चार्ज कर सकते हैं, या तो कॉन्टैक्ट करके या फिर नॉन कॉन्टैक्ट तरीके से। और इसी चीज को, किसी भी चीज को चार्ज करना, किसी भी बॉडी को चार्ज करना, इसी को आप लोग इलेक्ट्रिफिकेशन भी कहते हैं, यानी कि हमने किसी मटेरियल को इलेक्ट्रीफाइड कर दिया, ऐसा भी कहा जाता है, राइट। और इसी की ट्रिक यूज करके एक और बहुत इंपॉर्टेंट जो एक्सपेरिमेंट है वो बनाया गया था इलेक्ट्रोस्कोप, या फिर मुझे कहना चाहिए यहाँ पे गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप, जैसा कि आप लोग यहाँ पे डायग्राम दे सकते हैं। ये अपनी बुक का ही डायग्राम है जिसके अंदर बहुत सिंपली समझाया गया है कि यहाँ पे एक मेटल रॉड है, ऊपर एक मेटल का नॉब लगा हुआ है, अंदर इसी से जो दो गोल्ड लीव्स है कुछ इस तरीके से लगी हुई है, पास पास लगी हुई है। एक यहाँ पे पूरा का पूरा ग्लास का बना हुआ है, एक अच्छा सा बॉक्स बना हुआ है जिसके अंदर कहीं से भी चार्ज जा नहीं सकता, और बीच में यहाँ पर रबर लगाया गया है जिसकी वजह से कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज इधर उधर ना जा सके, राइट। तो यहाँ पे होता कुछ भी नहीं है, सिंपल सा आपको काम करना होता है कि कोई भी आप बॉडी लेकर के आए जिसपे आपको टेस्ट करना हो कि इसके ऊपर चार्ज है या नहीं है, तो उसके लिए आप लोग क्या करेंगे कि उस चार्ज बॉडी को ला करके इस मेटल नॉब से टच कर देंगे। तो होगा क्या कि चूंकि हमें पता है कि चार्ज है वो यहाँ से होते हुए सीधे नीचे चला जाएगा, और अगर अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि जो आपकी गोल्ड लीव्स हैं ये उस चार्ज की वजह से, क्योंकि पता है एक ही चार्ज है तो चार्ज की वजह से रिपेल होंगी, क्योंकि यहाँ से चार्ज होता है वो इनके ऊपर जाएगा, गोल्ड लीफ के ऊपर जाएगा। अब चार्ज एक है तो रिपल्शन बढ़ेगा। अब जितना ज्यादा रिपल्शन होगा समझ जाना कि उस बॉडी पे उतना ही ज्यादा चार्ज है। अब ये सिर्फ ये एक्सपेरिमेंट इसलिए किया गया था कि किसी भी बॉडी के ऊपर चार्ज को ज्यादा या कम है, कितना, कितनी ज्यादा बॉडी चार्ज है, कितनी ज्यादा बॉडी कम है, उसको जांचने के लिए किया गया था। तो ये इलेक्ट्रोस्कोप बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कवरी थी उस टाइम पे, ये जांचने के लिए कि कौन सी बॉडी चार्ज है कौन सी नहीं है। इससे पता चल जाता है कि आप चार्ज को कैरी करके कहां तक ले जा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करता है। अब यहीं पर मैं आप लोगों से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करने वाला हूँ, वो है फैराडे सीरीज या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज। यहाँ पे हुआ क्या था कि फैराडे ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए थे काफ़ी सारी चीज़ों को लेकर के, चार्ज को लेके कि कौन सी मटेरियल पे पॉजिटिव चार्ज है, कौन सी मटेरियल पे नेगेटिव चार्ज है। अब चूंकि बेस के अनुसार हम लोगों को ये पता था कि जो ग्लास रॉड है या फिर ग्लास की जो चीज़ें हैं उनको रगड़ने पे पॉजिटिव चार्ज क्रिएट होता है और प्लास्टिक को रगड़ने पे नेगेटिव चार्ज क्रिएट होता है, तो बाकी के जो मटेरियल्स हैं उनके ऊपर चार्ज क्रिएट करके उन दोनों से कंपेयर करके हम लोग पता लगा सकते हैं कि किस पे पॉजिटिव चार्ज है और किस पे नेगेटिव चार्ज है। तो वो जो सीरीज थी वो कुछ इस तरीके से थी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कितने सारे मटेरियल्स हैं, राइट। इसमें मान लीजिए कि अगर मैं एक मटेरियल उठा लूँ, जैसे वैक्स ही उठा लिया है मैंने, मैं, मैंने वैक्स के ऊपर क्या है कि चार्ज क्रिएट किया और उसको मैं लेके गया कहाँ पर, पॉजिटिव चार्ज के पास, क्योंकि हमें पता है कि ग्लास रॉड पे पॉजिटिव चार्ज होता है और चूंकि सबसे ऊपर पॉजिटिव है और फिर नीचे होते हुए नेगेटिव है, तो ऑब्वियसली बात है कि जो वैक्स और ग्लास रॉड है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और जितनी ज्यादा ताकत से अट्रैक्ट करेंगे, हम समझ लीजिए कि वैक्स के अंदर उतना ही ज्यादा नेगेटिव चार्ज है, इसलिए इसको इस सीरीज में नीचे रखा गया। इसी तरीके से यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सल्फर है, सल्फर के अंदर काफी नेगेटिव चार्ज है, तो जो सल्फर है वो ग्लास रॉड को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करेगा, राइट। जैसे कि इलेक्ट्रोस्कोप में भी हम लोग देख रहे थे कि किसी भी बॉडी के ऊपर अगर चार्ज ज्यादा है तो आपकी जो लीव्स हैं वो उतना ही ज्यादा एक दूसरे से सेपरेट हो जाएंगी, ठीक है। तो इस तरीके से फैराडे ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए और बहुत सारे जितने भी मटेरियल्स हैं उनको एक ऑर्डर में रखा और बताया कि किस में पॉजिटिव चार्ज है और किसमें नेगेटिव चार्ज है। हालांकि ये अभी भी उतना फर्क नहीं पड़ता इस चीज़ से, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है कभी-कभी कि किस पे पॉजिटिव है किस पे नेगेटिव है, क्योंकि ये तो एक हाइपोथेसिस रखी गई थी कि ग्लास के ऊपर पॉजिटिव है और प्लास्टिक के ऊपर नेगेटिव है। अगर इसका उल्टा हो जाता तो हो सकता है ये सीरीज उल्टी हो जाती। हालांकि इसके भी जवाब आगे हमें साइंस में मिलते हैं कि क्यों ये सीरीज वैलिड है, क्यों हमने ये रखा, इसकी बात हम लोग आगे चल के कभी करते रहेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक फैराडे सीरीज या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज बनी। अब देखिए चार्ज को पता लगाने का एक दूसरा भी इंपॉर्टेंट तरीका है जो कि बहुत फैसिनेटिंग है, थोड़ा अजीब है लेकिन फैसिनेटिंग बहुत है। इससे बहुत बड़ी चीज़ के बारे में हमें पता चलता है कि जैसे आपके पास जो एक पॉजिटिव चार्ज है और एक नेगेटिव चार्ज है, मतलब एक बॉडी है जिसमें पॉजिटिव चार्ज है और एक बॉडी है जिसमें नेगेटिव चार्ज है, ठीक है। आप उन दोनों को पास पास रखेंगे, वो दूसरे को एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। और हमें पता है कि पॉजिटिव चार्ज अगर मान लीजिए कि यहाँ पर दो पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे भी दो नेगेटिव चार्ज है, जब एक दूसरे से मिलेंगे तो होगा क्या, एक दूसरे को न्यूट्रल करेंगे। लेकिन न्यूट्रल करते समय एक ऐसी चीज होगी जो कि ध्यान देने लायक होगी। जब ये एक दूसरे को न्यूट्रल करेंगे तो सिंपली न्यूट्रल नहीं करेंगे, वहां पर एक चीज पैदा होगी जिसको आप लोग स्पार्क कहते हैं। जब भी पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे को न्यूट्रल करते हैं तभी स्पार्क पैदा होता है। यानी कि अगर आपने कभी स्पार्क होते हुए देखा हो किसी भी वायर के अंदर कि अचानक से स्पार्क हुआ और फिर अचानक सब कुछ शांत हो गया, तो हुआ ये कि उस वायर के अंदर जितना भी पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज था वो आपस में मिल गया और उसने एक शॉर्ट सर्किट जैसी कोई चीज़ पैदा की, एक स्पार्क जैसी कोई चीज़ पैदा की, जिसकी वजह से हुआ क्या कि चार्ज बिल्कुल खत्म हो गया, राइट। तो इस तरीके से स्पार्क का कंसेप्ट हमें समझ में आता है। आप कहीं पे भी स्पार्क होते हुए देखें तो समझ जाइए कि इसके बाद इसके अंदर कोई भी चार्ज बचेगा नहीं, जितना भी चार्ज था उसने एक दूसरे को न्यूट्रल कर दिया, क्योंकि इसमें क्या है, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज की जो वैल्यू है वो बराबर हो गई थी और वो जाकर के मिल गए, और किसी वजह से, उसकी वजह से अब चार्ज इसके अंदर नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज की कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स को समझ सकते हैं। हालांकि ये बहुत ही नॉर्मल चीज़ें थी लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी। ये सारी की सारी चीज़ें हमारे लिए पढ़ना जरूरी है, इसलिए मैंने बहुत शॉर्ट में आपको समझाया है सारी की सारी चीज़ें एक साथ में, क्योंकि अगर आप अपनी बुक के अंदर शुरू के कुछ पेजेस को पढ़ोगे तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ने को मिल जाएंगी। आप जितना ज़्यादा इसके बारे में पढ़ोगे ठीक है, लेकिन ये नॉर्मल बेसिक चीज़ें हैं, इनको बेसिक्स तक रहने दीजिए। हालांकि ये काम आएंगी लेकिन इनका नॉलेज आप साथ में लेके चलिए। सो फ्रेंड्स, ये हो जाता है थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक्स। इसके बाद दो तीन प्रॉपर्टीज और आती हैं चार्ज की, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके बाद हम लोग एक ऐसी थियोरी के बारे में बात करेंगे जिसने एक्चुअली, अ, जितना भी आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक में चार्जेस हैं इनको एक फाइनल रूप दिया। The final theory for electrostatic, जो कि है द कूलम्ब्स थ्योरी। उसके बारे में हम लोग बात करेंगे कि उसने कैसे इस सब चीज़ को समराइज किया आगे चल के। I hope आपको ये कैरेक्टरिस्टिक समझ में आई होंगी। इसके बाद भी आपको इसमें कोई क्वेरी आती है, कोई दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है, हमसे कोई गलती हो जाती है, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बताइए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you in the next one.